रूस से लेकर इंडोनेशिया तक लगातार ज्वालामुखियों की दुनिया सक्रिय हो रही है, लेकिन ऐसा हो क्यों रहा है? कितने खतरनाक है ये ज्वालामुखी, इनका असर क्या हो रहा है, इस रिपोर्ट के जरिए समझने की कोशिश करते हैं।
आसमान में लावा और राख का गुबार, लगातार फूटते ज्वालामुखी से बढ़ रही है आफत। रूस से लेकर इंडोनेशिया तक क्यों सक्रिय हो रहे ज्वालामुखी? इंडोनेशिया में क्या है बार बार फूटते ज्वालामुखी की मिस्ट्री? सतासी फीट ऊंचा है। सुलगते पत्थर, लावा और राख, इस विस्फोट ने बड़े इलाके पर असर डाला है। इंडोनेशिया उन देशों में शामिल है जहां सबसे ज्यादा ज्वालामुखी विस्फोट होते हैं। लिहाजा यहां हमेशा आग उगलने वाले पर्वतों की मुसीबत बनी रहती है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक पैसिफिक रिंग ऑफ फायर इलाके में इंडोनेशिया मौजूद है। यहां अस्सी लाख से ज्यादा आबादी को ज्वालामुखी से खतरा है। ज्वालामुखी के दस किलोमीटर के दायरे में लोग रहते हैं। इंडोनेशिया के अलावा इस वक्त रूस में भी एक ज्वालामुखी बार बार जाग रहा है। रूस के इस ज्वालामुखी में विस्फोट से दहशत के बादल छा रहे हैं। रूस के कामचटका प्रायद्वीप पर इसका असर हो रहा है। रूस के शिवलुच ज्वालामुखी में फिर विस्फोट हुआ।
इसे रूस का सबसे शक्तिशाली ज्वालामुखी कहा जाता है। यहाँ इतना शक्तिशाली ज्वालामुखी विस्फोट हुआ कि बादल और राख का बवंडर पंद्रह किलोमीटर दूर तक फैल गया। शिवलुच रूस का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। इस साल दो बार इस ज्वालामुखी में विस्फोट हो चुका है। उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद से ये लगातार फूट रहा है। इसमें दो हज़ार पंद्रह में हुए विस्फोट का अलास्का तक असर हुआ था। एक बार फिर ये ज्वालामुखी फूटा है और कई इलाकों में राख की मोटी परत जम चुकी है। पूरे इलाके में इस ज्वालामुखी के सक्रिय होने से जिंदगी ठहर सी गई है। Team news nation.
News nation अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यू आर कोड को स्कैन करें।